पिछले डेढ़ महीने से शेयर बाजार में लगातार गिरावट का दौर देखने को मिल रहा है। इसी सप्ताह में दूसरी बार शुक्रवार को सेंसेक्स और निफ्टी में एक प्रतिशत से अधिक की गिरावट देखी गई। कुछ स्मॉल कैप वाले शेयर ऐसे टूटे जैसे बाजार में मानो सुनामी सी आ गई हो। निवेशकों के आज 10 लाख करोड़ रुपए स्वाहा हो गए। कुछ शेयर तो 19 परसेंट तक टूट गए। बाजार में आई इस भारी गिरावट के पीछे चार बड़ी वजह सामने आई है। शेयर बाजार में गिरावट के पीछे सबसे बड़ा कारण कंपनियों के तिमाही मुनाफे में आई कमी, जो उम्मीदों से काफी कम रहा। विदेशी निवेशकों ने भारतीय बाजार से भारी मात्रा में पैसा निकाल लिया है, जो अक्टूबर महीने में अट्ठासी हजार दो सौ चौवालीस करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। इसके अलावा अमेरिकी चुनाव और ग्लोबल मार्केट में दबाव के कारण भी बाजार पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। साथ ही चीन की सरकार द्वारा अपनी इकोनॉमी के लिए 142 अरब डॉलर का राहत पैकेज देना भारतीय बाजार के लिए नुकसान का सौदा साबित हो गया है, क्योंकि इसके चलते विदेशी निवेशक भारत से पैसा निकालकर चीन में लगा रहे हैं। इन्हीं के साथ एक और बड़ी वजह भी हो सकती है कि लगातार गिरावट होने के कारण भारतीय निवेशकों में डर का माहौल बना हुआ है। धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।